Hello friends, how are you all? I'm Manisha and welcome back to my channel. If you're new here and watching me first time, then I tell you I'm Manisha. अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो और मुझे पहली बार देख रहे हो तो मैं आपको बता दूं कि मेरा नाम है Manisha और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ये वाला मेकअप लुक। आप इसे किसी भी पार्टी फंक्शन फेस्टिव में क्रिएट कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैं कुछ नए प्रोडक्ट्स भी यूज़ कर रही हूँ, तो सबका फर्स्ट इंप्रेशन भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे यूज़ किया है गुड वाइब्स का नेरोली फेस मिस्ट। मेकअप करने से पहले स्किन को प्रीप करना बहुत ज़रूरी होता है। इससे आपकी स्किन हाइड्रेट हो जाएंगे, आपके स्किन पे अगर कोई दाग स्पॉट्स है तो वो भी क्लीन हो जाएंगे और ये आपके स्किन को फ्रेश लुक देता है। इसको यूज़ करने के बाद आप फ्रेश फील करोगे। तो अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ पर्पल का ये लेवेंडर इसेंशियल ऑयल है। अगर आप कोई इसेंशियल ऑयल यूज़ करते हो तो उस, उसके बाद आपके फेस को मॉइस्चराइज़ करने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप कोई भी ब्रांड का, जैसे इंडल्जियो का भी इसेंशियल ऑयल आता है, तो आप अगर कोई भी इसेंशियल ऑयल यूज़ करते हो तो आप वहाँ पे मॉइस्चराइज़र स्किप कर सकते हो। अब मैं ये न्यू प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ, इसमें ये भी पर्पल ब्रांड का ट्वेंटी फोर के primer है और इसे रिसेंटली मैंने परचेज़ किया है और इसका इम्प्रेशन मैं आप लोगों को बता नहीं सकती। ये बहुत अच्छा primer मुझे रिसीव हुआ है। मैं इसका जल्द ही रिव्यू अपने चैनल पे अपलोड करने वाली हूँ, तो आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हो। और ये है स्टे कुर्की का lip balm, orange lust three है इसका शेड। अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ, ये भी न्यू प्रोडक्ट है पर्पल का कैफीनो comrade long stay foundation. तो इसका भी रिव्यू मैं अपने चैनल पे अपलोड करने वाली हूँ, तो आप वहाँ से भी जाके चेकआउट कर लेना। तो ये इसका ये जो शेड है ये मेरे स्किन टोन के साथ परफेक्ट मैच जा रहा था। कैफीनो comrade शेड है ये। आ, ये बहुत अफोर्डेबल रेंज में मुझे मिला था। आप देख सकते हो कितना इजीली ब्लेंड हो जा रहा है और ये लग नहीं रहा जैसे मैंने बहुत ज़्यादा लेयर अपने चेहरे पे फाउंडेशन का लगा लिया है। तो ये बहुत अच्छा फाउंडेशन लगा मुझे। मैं इसका रिव्यू तो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी ही, तो आप वहाँ से पूरा इसका डिटेल देख लेना। वैसे जो भी प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ सब सबकी डिटेल मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूँगी, तो आप वहाँ से जाके चेकआउट कर लेना कि मैंने कौन कौन सा प्रोडक्ट यूज़ किया है। तो मुझे ये फाउंडेशन बेहद पसंद आया और काफ़ी अच्छा फाउंडेशन, ये बहुत अच्छा वर्क करता है, आप देख सकते हो। I love this foundation. तो अब मैं यहाँ पे purple city agent one concealer palette से ये ब्राउन शेड लेके अपने फेस को कंट्यूर कर रही हूँ, क्योंकि फाउंडेशन लगाने के बाद कंट्यूरिंग एंड ब्राउन्जिंग मस्ट है आपके फेस को नेचुरल शेड देने के लिए। तो मैं कुछ इस तरीके से फेस एंड नोज़ दोनों कंट्यूर कर लेती हूँ। उसके बाद इसको अच्छे से एक ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड आउट कर देती हूँ। कंट्यूर को हमेशा अप वे की ओर ब्लेंड करना चाहिए ताकि आपका जो ब्राउन्जिंग शेड है वो पता चले।
इस तरीके से इसको ब्लेंड कर लेना है। तो अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं अपने हर वीडियो में डिटेल में बताती हूँ हर प्रोडक्ट के बेनिफिट्स एंड यूजेज। अब तो अगर आप बिगनर्स हो तो काफ़ी ईजी हो जाएगा आपके लिए मेकअप सीखना एंड मेकअप करना। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें एंड कमेंट्स ज़रूर करें। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चंस होते हैं तो आप उसको कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर देना, मैं उसको रिप्लाई ज़रूर करूँगी। तो अभी मैं यहाँ उसी concealer palette से ये बनाना सेट लेके अपने पूरे आईलिड एंड अपने कंसीलर एरियाज़ पे अप्लाई कर रही हूँ, जहाँ जहाँ मुझे कंसील की ज़रूरत है। अगर आपके फेस पे ज़्यादा डार्क सर्कल्स हैं या फिर ब्रेकआउट्स हैं तो आप इसको फाउंडेशन से पहले अप्लाई करना, ताकि जितने भी ब्रेकआउट्स एंड छोटे छोटे पिंपल्स दाने वगैरह होंगे वो सब हाइड हो जाएंगे। आप इसको फाउंडेशन अप्लाई करने से पहले भी अप्लाई कर सकते हैं, जहाँ पे आपके ब्रेकर्स हैं, I mean breakouts हैं, तो आप वहाँ पे भी अप्लाई करना ताकि वो भी हाइड हो जाए। कंसीलर हम इसीलिए अप्लाई करते हैं ताकि हमारे जो भी डार्क सर्कल्स हो, पिंपल्स, दाग धब्बे हो, वो सब हाइड हो जाए। कंसीलर बेसिकली हम अपने डार्क सर्कल्स एंड पिंपल्स को हाइड करने के लिए यूज़ करते हैं। तो अब मैंने यहाँ पे अपने आईज़ को कंसील कर लिया है। अब मैं इसको compact powder से सेट करूँगी। तो अगेन ये पर्पल का compact powder है जो कि काफ़ी अफोर्डेबल एंड बहुत अच्छा compact powder है। अगर आप बिगिनर्स हैं या फिर प्रोफेशनल्स हैं तो आप समझ सकते हैं compact powder मेकअप में क्या रोल निभाता है। ये पूरे मेकअप बेस को आपको सेट करता है। लूज़ पाउडर हो, ट्रांस ट्रांसलूसेंट पाउडर हो या फिर compact powder हो, अप्लाई करना मेकअप में काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इसी से आपका मेकअप बेस लॉन्ग स्टे करता है। अगर आप अपने फेस मेकअप को सेट नहीं करोगे किसी भी पाउडर से तो आपका मेकअप निकलने का चांसेस होता है। तो इसलिए मेकअप बेस को हमेशा सेट किया करिए। उसके अब बारी आती है आई मेकअप की। तो मैंने यहाँ पे आज बस दो शेड से अपने पूरे आई मेकअप को कंप्लीट किया है। सबसे पहले मैं ये लाइट ब्राउन शेड लेके अपने पूरे क्रीज पे अप्लाई कर रही हूँ एज अ ट्रांजिशन शेड। आप कोई भी आई मेकअप करो, सबसे पहले ट्रांजिशन शेड कोई भी लाइट आई शेडो लेके अपने पूरे क्रीज पे अप्लाई करो ताकि आपका आई मेकअप उभर के आए। और ये सेकेंड शेड है मेरा जो मैंने अभी आपको दिखाया, ये लाइट ब्लू सिमरी शेड है और ये सिमरी शेड है इसलिए मैं इसको अपने फिंगर से अप्लाई कर रही हूँ, आप देख सकते हो। और ये बहुत अच्छा पिगमेंटेड आई शेडो है, ये Hillary Rhoda का पैलेट है और ये बहुत अच्छा पिगमेंटेशन है इसका, आप देख सकते हो। मैंने ज़्यादा तामझाम नहीं किया है, बस इसको सिंपली अपने फिंगर से लेके अपने आईलिड पे अप्लाई कर लिया है और एक ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से इसको ब्लेंड आउट कर दी हूँ ताकि जो भी हार्श लाइंस होंगे वो ब्लेंड हो जाएंगे तो परफेक्ट लुक आएगा। बस इसको ब्लेंड कर दीजिए ताकि इसके दोनों लाइन, क्रीज लाइन और इसके जो लाइन है वो मर्ज हो जाए।
अब मैं उसी eyeshadowpalette से black and brown eye shadow mix match करके अपने आईब्रो फिल करती हूँ। मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ कि मैं अपने आईब्रो को black and brown eye shadow को मिक्स मैच करके फिल करती हूँ। इससे मेरे आईब्रो का नेचुरल शेड आता है। आप अपने आईब्रो के अकॉर्डिंग, अगर आपके आईब्रो ऑलरेडी डार्क ब्लैक है तो आप ब्लैक आई शेडो या फिर ब्लैक आईब्रो पेंसिल यूज़ कर सकते हो फिल करने के लिए। तो मैं कुछ इस तरीके से मिक्स मैच करके अपने आईब्रो फिल करती हूँ। अब एक स्पूली ब्रश की हेल्प से इसको ब्रश आउट कर दीजिए ताकि ये इसका जो भी एक्सेस होगा वो ब्रश आउट करने से आउट हो जाएगा। स्पूली की हेल्प से जो भी एक्सेस प्रोडक्ट होंगे वो निकल जाएंगे। अब ये मेरा फाइनल आईब्रो फील हो गया। अब मैं बस ब्राउन शेड लेके अपने लोअर लैश लाइन पे स्मच आउट कर रही हूँ कंप्लीट I look देने के लिए। ब्राउन से स्मच आउट करने के बाद मैंने सेम वही ब्लू सिमरी आई शेडो को अपने लोअर लैश लाइन पे भी स्मच आउट किया है ताकि मेरा आईज़ अपर एंड लोअर दोनों इक्वल दिखे। Complete makeup, complete eye look करने के लिए मैंने ये दोनों का कॉम्बिनेशन अप एंड लो में क्रिएट किया है। तो ये मेरे ड्रेस के अकॉर्डिंग, जैसा मेरे ड्रेस का कलर था उस कलर के हिसाब से मैंने आई शेडो पिक किया है। अब मैं यहाँ Huda Beauty सेटिंग स्प्रे से अब मैं अपने फेस को सेट कर रही हूँ। इसको स्प्रे आउट करने के बाद ब्लेंडर की हेल्प से थोड़ा डैप आउट कर लेती हूँ ताकि जो भी एक्सेस प्रोडक्ट होंगे वो स्पॉन्ज में सोक आउट हो जाएंगे। अगर आप थ्री फोर टाइम्स स्प्रे आउट करते हो अपने फेस पे तो ये आपका एच डी लुक देता है। अब मैं यहाँ आईलाइनर के लिए यूज़ कर रही हूँ, ये ए डी एस का स्केच आईलाइनर है 9to6। तो कुछ इस तरीके से विंग आउट करते हुए मैंने अपना लाइनर क्रिएट कर लिया है। ये बहुत दिन से मेरे मेकअप बॉक्स में पड़ा हुआ था, मैं इसको काफ़ी दिनों से यूज़ नहीं कर रही थी। मुझे फाइनली जब मैंने इसे देखा तो याद आया कि मेरे पास स्केच आईलाइनर भी है, तो मैंने आज इसका यूज़ कर लिया है इस वीडियो में। तो कुछ इस तरीके से पहले मैं लाइन क्रिएट कर लेती हूँ अपने विंग का, फिर उसको फिल इन कर देती हूँ, तो मेरा परफेक्टली आईलाइनर कंप्लीट हो जाता है। कुछ इस तरीके से मैंने आईलाइनर विंग क्रिएट करते हुए लगा लिया है। तो अब बारी आती है मस्करा की। तो मैंने मस्करा के लिए यहाँ पे यूज़ किया है Faces Canada का Glam mascara, और ये वाटर प्रूफ मस्करा है। तो समर में you know बहुत स्वेटिंग वगैरह होती है तो उसके लिए वाटर प्रूफ ऑप्शन बेस्ट होता है। तो मैंने यहाँ पे कुछ इस तरीके से अपने upper low lash line and lower lash line दोनों को मस्करा से कोट कर दिया है। मैं वीडियो को डिटेल में बताती हूँ, जो जो भी प्रोडक्ट मैंने यूज़ किए हैं सारे के ब्रांड बताती हूँ, सारे के यूजेस बताती हूँ और कौन से बेनिफिट्स है वो सब भी मैं आप सबके साथ शेयर करती हूँ। तो अगर आपको शॉर्ट वीडियोस पसंद है तो आप वो भी बता देना, तो मैं कोशिश करूँगी शॉर्ट वीडियोस भी लेके आऊँ। बट मुझे लगता है बिगिनर्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये डिटेल वीडियो। तो अगर आपको कोई क्यूरीज हो तो प्लीज़ आप मेरे कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे आई लैसेज को ग्लू लगा के रख दिया है थोड़ा सा सूखने के लिए। फिर मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ Wet n Wild का blush, और ये blush बहुत अच्छा है, ये ज़्यादा डार्क नहीं करता है। आप देख सकते हो लाइट फार्मूला है, ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं है, ये थोड़ा ब्राउनिश है, पिंकिश नहीं है, ब्राउनिश है, बट लाइट भी है। Teenage girls के लिए काफ़ी परफेक्ट blush है, वो यूज़ करेंगी तो पता ही नहीं लगेगा कि उन्होंने blush अप्लाई किया है और एकदम नेचुरल शेड देता है। आप देख सकते हो मेरे फेस पे लग नहीं रहा कि मैंने blush अप्लाई किया है, बहुत लाइट वेट फार्मूला है। तो ये मैं आप लोगों को हाईली रिकमेंड करूँगी कि आप इस टाइप के blush में अपना इन्वेस्ट करो, बहुत अच्छा लुक देता है। अब मैं यहाँ highlighter के लिए यूज़ कर रही हूँ कलर्स क्वीन का Glam highlighter, और ये मेरा फर्स्ट परचेज है और ये भी बहुत अच्छा highlighter है। अफोर्डेबल रेंज में आपको फाइव सेट्स highlighter मिल जाते हैं। इसमें फाइव सेट्स हैं highlighter के, fair, normal and pinkish, dark brown, brown सारे सेट है। तो आपके स्किन टोन के अनुसार जो भी होंगे आप उसमें से पिक करके आप अप्लाई कर सकते हो। तो मैंने highlighter को कुछ इस तरीके से अपने टी जोन्स पे अप्लाई कर लिए हैं, हाईलाइट पॉइंट्स पे। अब मैं यहाँ पे फेक लैसेज यूज़ कर रही हूँ। तो बस कुछ इस तरीके से लेस लाइन अपर पे डालना है एंड प्लकर से उसको सेट कर देना है। फिर उसके बाद मैं दोबारा से अपने mascara से इसको कोट करती हूँ ताकि मेरे जो ओरिजिनल लैसेज हैं और फेक लैसेज दोनों मर्ज हो जाएं, तो कंप्लीट लगता है। वैसे अलग अलग दिखेगा तो आपका अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए आप लेस लाइन लैसेज लगाने के बाद mascara से दोबारा कोट करना मत भूलिएगा। उसके बाद मैं आईब्रो पे भी थोड़ा सा mascara आउट कर देती हूँ ताकि वो भी सेट हो जाए। अब मैं यहाँ Huda Beauty का ये पिंक लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ, ये लिक्विड लिपस्टिक है और ये मैट फिनिश लिपस्टिक है और ये काफ़ी लाइट कलर है इसका, कुछ ज़्यादा ही लाइट लग रहा था मुझे, आप देख सकते हो। फिर मैंने यहाँ पे ये लिप ग्लॉस अप्लाई किया है। ये लिप ग्लॉस थोड़ा पर्पल शेड का है, बट ये आप अप्लाई करोगे तो बस शाइन करेगा, ये कोई कलर नहीं देता है। अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ बॉडी लोशन, और बॉडी बॉडी लोशन के मैंने यहाँ पे यूज़ किया है Vaseline healthy white lightening with vitamin B three and triple sunscreen. तो अगर आप डे या नाइट में जाते हो तो बॉडी को मॉइस्चराइज़ करना मत भूलिएगा। अब मैंने यहाँ पे ये इयरिंग ये लगा लिए हैं। इयरिंग आपको कैसे लगे प्लीज़ मुझे बताइएगा, क्योंकि ये मेरा फेवरेट ऑक्सीडाइज ज्वेलरी है, इसे मैं किसी भी कपड़े के साथ वेयर कर लेती हूँ और ये मुझे बेहद पसंद है। और ये रहा मेरा फाइनल लुक। I hope आप सबको पसंद आया होगा। आप इसके साथ अदर हेयर स्टाइल भी क्रिएट कर सकते हैं, आप इसके साथ you know puff create कर सकते हैं, लाइट मिनी जूड़ा क्रिएट कर सकते हैं, तो वो भी काफ़ी खूबसूरत लगेंगे। बट मैंने यहाँ पे अपने हेयर्स को ओपन रखा है। तो I hope आप सबको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगी हो। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। तो मैं Manisha मिलती हूँ आप सबसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, till then bye bye.